हेलो जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आज Indian Army Relation Bharti and sports भर्ती के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट GK और जीएस का टॉप थर्टी ओरिजिनल क्वेश्चन लेकर आया हूँ। जो क्वेश्चन आपका पीवीआर सीआर में पूछा गया वही क्वेश्चन आज लेकर आया हूँ, क्योंकि हमारा जिस स्टूडेंट का 8 सितंबर को एग्जाम है वही एग्जाम में ये क्वेश्चन 100% आपका एग्जाम में पूछा जाएगा, ऐसे चांस है, इसीलिए आज दिया। तो दोस्तों हमारा जिस स्टूडेंट का 8 सितंबर को एग्जाम है, तो दोस्तों आप बहुत ही अच्छा तरह ये question paper को शुरू से लेकर लास्ट तक एक दो बार ये वीडियो को देख लीजिए। और जिस स्टूडेंट इसी तरह डेली के डेली क्वेश्चन लेना चाहते हो तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। तो दोस्तों देख लीजिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन पूछा गया, free throw word related to which game. Free throw शब्द, ये शब्द किस खेल से संबंधित है, बता दो। ए बी सी डी, इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन के अंदर आप सही आंसर चुन लो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन के अंदर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा बास्केटबॉल होगा right answer. Option D is the right answer, basketball होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Jnanpith award is given which field. देख लीजिए ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, बता दो। ए बी सी डी, इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी लिटरेचर या साहित्य का चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, थ्री नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया, who appoints the chief minister. देख लीजिए मुख्यमंत्री का नियुक्त कौन करती है, प्राइम मिनिस्टर करता है या गवर्नर या प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट। तो दोस्तों हमारा जिस स्टूडेंट इसी चारों ऑप्शन के अंदर ऑप्शन बी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, गवर्नर होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, electric light bulb are filled with. देख लीजिए बिजली के बल्ब में से भरा जाता है, क्या भरा जाता है बता दो, ऑक्सीजन भरा जाता है उसके अंदर, नाइट्रोजन या आर्गन या हाइड्रोजन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा, option C is the right answer, option C argon होगा सही आंसर, आर्गन होगा राइट आंसर। ओके, हिंदी में थोड़ा मिस्टेक हो गया, कोई बात नहीं। आर्गन गैस जो निष्क्रिय गैस है एक, वो भरी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है non renewable source of energy is. देख लीजिए ऊर्जा का अनवीकरणीय जो स्रोत है वो क्या है बता दो, जो एक बार खत्म हो गया तो और दूसरा बार कभी नहीं आएगा, तो कौन से ऊर्जा है वो बताओ। पेट्रोलियम ये खत्म हो गया तो कभी नहीं आएगा, कोल ये भी खत्म हो गया तो कौन लेकर आएगा, ये भी नहीं आएगा, नेचुरल गैस ये भी सेम ही है। तो इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, ऑल ऑफ द अबव को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सिक्स नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा गया है Assam is the largest producer of. देख लीजिए आसाम का सबसे बड़ा उत्पादक है, चाय का है, कॉफी का है, नारियल या चीनी। तो दोस्तों बिल्कुल हमारा जिस स्टूडेंट इसी चारों ऑप्शन के अंदर ऑप्शन ए को चुना, टी को चुना, चाय को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, ऑप्शन ए होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले हमारा जिस स्टूडेंट का 8 सितंबर को एग्जाम है और दोस्तों आपका Exam clear करना चाहते हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पीवीआर शेयर का क्वेश्चन पढ़ो। पीवीआर मतलब है जो क्वेश्चन 2015, 16, 17, 18, 19, 20 से लेकर अभी तक 2024 तक जितने भी क्वेश्चन पूछा गया Army Relation Bharti and स्पोर्ट्स भर्ती के अंदर, वो क्वेश्चन आप पढ़ लो, आपका एग्जाम 100% क्लियर हो जाएगा। क्योंकि बच्चा नया होता है, पता नहीं चलता कहाँ कहाँ से क्वेश्चन उठा कर देता है आर्मी वालों, लेकिन हम पुराना है, हमारा पता चल गया कहाँ कहाँ से देता है। तो दोस्तों आप मान लीजिए 2015 में जो क्वेश्चन पूछा गया वही क्वेश्चन आपका 2016-17 में रिपीट हो जाता है। इसलिए आप 2015 से लेकर 23 तक 8 साल के अंदर जितने भी क्वेश्चन पूछा गया वो क्वेश्चन आप पढ़ लिया तो आपका 100 में 100 क्वेश्चन वही क्वेश्चन रिपीट होगा और आपका एग्जाम में पूछा जाएगा। इसीलिए आप वो जो पीवीआर शेयर का क्वेश्चन हमारा एकेडमी लेकर आया है 99 रुपया वाला, वो PDF आप खरीद कर अच्छा तरह पढ़ाई करो, आपका एग्जाम 100% क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों इसी नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप दोनों ही अवेलेबल है, हमारा एकेडमी में कॉल कीजिए, जब मन चाहे कॉल कीजिए, चाहे रात में चाहे दिन में, अभी कॉल कीजिए और PDF ले लीजिए। PDF किस तरह है देखो एक बार। तो दोस्तों देखो ये आपका क्वेश्चन पूछा गया है राजपूताना राइफल सेंटर जो दिल्ली कंठ में स्थित है। तो दोस्तों इस तरह जितने भी क्वेश्चन, ये बहुत ज़्यादा दिखाई नहीं दे रहा है, हमारा यहाँ पे दिखाई देता है, ऑफलाइन दिखाई देता है, आपको नेक्स्ट दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये दिखाई दे रहा है आसाम रेजिमेंट सेंटर का है। तो दोस्तों इस तरह जितने देखो India got freedom in which year, in the year, इस तरह जितने भी क्वेश्चन पूछा गया है सभी क्वेश्चन आपको दे देंगे ओनली 99 रुपया में। GK, मैथ, रीजनिंग, साइंस जितने भी क्वेश्चन आता है सभी मिलेगा 8 साल का। तो दोस्तों आप जरूर कॉल करो और PDF ले लो। तो सिर्फ सैंपल के एग्जाम के, के हिसाब से दिखा दिया, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, 2000 प्लस क्वेश्चन हो जाएगा बच्चों, 2000 प्लस क्वेश्चन होगा। पढ़ लिया तो अग्निवीर बन गया, नौकरी मिल गया, जब मिलेगा तब बता देना, आपको फादर या बादर को बता देना, हम भी कर सकता हूँ। तो अभी कॉल करो और PDF ले लो। तो दोस्तों PDF आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, आप प्रिंट आउट भी कर सकते हो। तो दोस्तों अभी इसी नंबर पे कॉल करो और PDF ले लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सेवन नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछा गया the ore of aluminium is, देख लीजिए एल्यूमिनियम का अयस्क है, क्या है बता दो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा बॉक्साइट होगा राइट आंसर, ऑप्शन ए होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पक स्ट्रेट लाइन बिटवीन, देख लीजिए पक जल डमरू मंड किस के बीच स्थित है बता दो, मंड जो स्थित है कहाँ स्थित है, कौन से दोनों देश के बीच में स्थित है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, इंडिया एंड श्रीलंका को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा। जो पाक जल डमरू मंड स्थित है वो इंडिया एंड श्रीलंका के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, next question nine number question है, red soil colour is caused by, देख लीजिए लाल मिट्टी का रंग किसके कारण होता है बता दो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बी आयरन को चुना, लोहे को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन पूछा गया the liquid part of blood is called, देख लीजिए रक्त के तरल भाग को क्या कहा जाता है बता दो क्या कहता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, प्लाज्मा को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा जो जेली के तरह दिखाई देता है प्लाज्मा, तो वही होगा, option A is the right answer. Next question देखो, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछा गया who invented the mobile phone, देख लीजिए मोबाइल फोन का आविष्कार किसने किया बता दो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर तो हमारा स्टूडेंट देखकर ही बता दिया, option C is the right answer, Martin Cooper होगा राइट आंसर, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Indian first nuclear test was happened in the state of, देख लीजिए भारत का पहले परमाणु परीक्षा किस राज्य में हुआ था, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, राजस्थान को चुना, राजस्थान में कहाँ किया था ये आप कमेंट सेक्शन में करो, कमेंट करो, लेकिन राजस्थान में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तेरह नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया, which of the following is a conductor of electricity, जो बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इसी चारों ऑप्शन के अंदर बता दो। निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का चुंबक है, बता दो, सॉरी सुचालक है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, कॉपर तांबा को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, the outermost layer of the sun is called, देख लीजिए सूर्य की सबसे बाहरी परत क्या कहलाता है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ, बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, करना को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who discovered small pox vaccine, देख लीजिए चिकन पॉक्स, चिकन नहीं है वो आपका छोटा पॉक्स जो, ये चिकन पॉक्स नहीं है, आपका स्मॉल पॉक्स जो है उसका जो वैक्सीन आविष्कार किया था वो किसने किया था बता दो। स्मॉल पॉक्स, छोटा पॉक्स जो होता है, तो हाँ उसका राइट आंसर क्या होगा, तो बिल्कुल इसका right answer option D is the right answer, Edward Jenner होगा राइट आंसर, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन पूछा गया the tropic of Cancer passes through how many state of India, देख लीजिए कर्क रेखा भारत का कितने राज्य को होकर गुजरती है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, एट को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा एट स्टेट होगा राइट आंसर, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सत्रह नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा गया आर के नारायण एसोसिएटेड विथ, देख लीजिए आर के नारायण किसके संबंधित है, बता दो किससे संबंधित है। चारों ऑप्शन के अंदर आप सही आंसर चुन लो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, आइठोर को चुना, लेखक को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा आर के नारायण बहुत ही एक बड़ा आइठोर है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अठारह number question, battle of Haldighati which year fight. देख लीजिए जो हल्दीघाटी का युद्ध कब हुआ था बता दो। तो दोस्तों बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, 1576 को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। और दोस्तों हमारा जिस स्टूडेंट अभी तक हमारा इसी वीडियो को लाइक नहीं किया, एक लाइक कर दीजिए। और दोस्तों आप Exam clear करना चाहते हो तो हमारा ऊपर विश्वास करके वो PDF ले लो। 100 मतलब 100% वही क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों। आप तो बहुत ही बड़ा बड़ा बुक खरीद कर पढ़ रहे हो, लेकिन 99 रुपया ये PDF खरीद कर आप एक बार पढ़ो, क्लियर होगा ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, When did the second world war started? Daily के डेली क्लास करो और जो original paper का PDF है वो भी पढ़ लो। 100 मतलब 101% आपका Exam clear होगा। मेहनत करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है हम PDF दे दिया लेकिन आप पढ़ाई नहीं किया। पढ़ाई करोगे तो 100 में 100% ही आपका Exam clear हो जाएगा। बहुत ही मेहनत से एग्जाम तक आया, पहले फिजिकल, उसके बाद मेडिकल, उसके बाद यहाँ पे, ओके। तो मेहनत करो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, When did the second world war started? देख लीजिए जो द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका right answer option C is the right answer, 1939 होगा राइट आंसर, उन्नीस सौ उनचालीस होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है the Jog Falls are situated on the, देख लीजिए जोग जलप्रपात कौन सा नदी के ऊपर बना हुआ है या है बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, शरावती रिवर को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, और दोस्तों आपका एग्जाम के लिए जितने भी करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो, जरूर कोई भी PDF से पढ़ रहे हो जरूर आप एक बार गूगल कर लीजिए, क्योंकि करंट अफेयर्स का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आंसर चेंज हो जाता है। हर साल के अंदर बहुत ज़्यादा करंट अफेयर्स का आंसर चेंज हो जाता है। तो कहीं भी से पढ़ रहे हो आप एक बार गूगल कर लीजिए कोई भी करंट अफेयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखो, in which field did Atmiya Shah sorry Amartya Sen get the Nobel prize. देख लीजिए अमर्त्य सेन को किस क्षेत्र से नोबेल पुरस्कार मिला था बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, इकोनॉमिक्स को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Filmfare award associated with which field. देख लीजिए फिल्म फेयर पुरस्कार किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों फिल्म फॉर क्या आता है? फिल्म ही आता है। Option D is the right answer, film के साथ फिल्म इज जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जो बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करता है फिल्म के अंदर, सिनेमा के अंदर, उसको दिया जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which organ of human body secrete insulin. देख लीजिए मानव शरीर के कौन सा अंग इंसुलिन को प्रभावित करता है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, पैंक्रियास अग्नाशय को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा right answer. Okay next question देखो, चौदह नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा गया है Zojila pass located which state in India. देख लीजिए जोजिला दर्रा भारत का किस राज्य में स्थित है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। तो दोस्तों इसका right answer option A is the right answer, Jammu and Kashmir होगा सही आंसर, ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Major Dhyanchand associated in which sports. देख लीजिए मेजर ध्यानचंद किस खेल से जुड़ी है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, हॉकी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, हॉकी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 26 नंबर क्वेश्चन है, कैपिटल ऑफ हिमाचल प्रदेश। देख लीजिए हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, शिमला को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, Bihu is the popular dance form which of the following state. देख लीजिए बिहू निम्नलिखित में से किस राज्य का जो लोकप्रिय नृत्य है, कौन सा राज्य के, बता दो। तमिलनाडु का है, तेलंगाना, केरला या असम। तो दोस्तों प्यारे बच्चों हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, असम को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, असम होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 28 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछा गया which of the following rivers falls in Arabian Sea. देख लीजिए निम्नलिखित में से कौन सा नदी अरब सागर में गिरती है, बता दूं। तो दोस्तों जितने भी पश्चिम दिशा में बहने वाला नदी है वो सभी अरब सागर में गिरती है मैक्सिमम। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दो, ये तो देखकर ही राइट आंसर कर दिया, option A is the right answer, क्योंकि नर्मदा, ताप्ती, गोदावरी सभी अरब सागर में गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who was the first education minister of independence India? देख लीजिए, स्वतंत्र भारत का प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? बता दो ए बी सी डी इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ? बिल्कुल option B is the right answer, Abul Kalam Azad होगा राइट आंसर, ऑप्शन बी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है, आनंदपुर साहिब लोकेटेड इन। देख लीजिए जो आनंदपुर साहिब स्थित है किस राज्य में स्थित है? पंजाब में, राजस्थान में, तमिलनाडु या नन ऑफ दिस में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, पंजाब को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। तो दोस्तों थर्टी क्वेश्चन के अंदर कितना क्वेश्चन आया जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना प्यारे बच्चों। और जिस स्टूडेंट अभी तक कॉल नहीं किया, इसी नंबर पे PDF नहीं लिया, जरूर अभी कॉल करो और PDF ले लो। अभी फाइव मिनट के अंदर ही आपको PDF भेज देंगे, कोई फ्रॉड कोई धोखाबाजी नहीं होगा, ओनली नाइन्टी नाइन रुपया के माध्यम से। तो दोस्तों अभी कॉल करो, सभी जानकारी लेकर अभी PDF ले लो। थैंक यू, जय हिंद।